स्वास्त मंत्राले ने पेश किये टीका करण की आंकडे नवासी दशमलब चार फीजद फ्रंटलाइन वरकर्स को दी गई टीके की दूसरी डोस दुनिया के कई देशों में घातक हो रहा है डेल्टा और डेल्टा प्लस वेरियंट बीते 24 गंटों में सामने आए कई मामले सुप्रीम कोर्ट का केंद्र को निर्देश मानसिक बीमारी से फिलित लोगों का कोरोना टेस्ट और टीका लगाए सरकार अजब में बुद्वार से अगली सूशन तक साथ जिलों में रहेगा लॉकडाउन अंतर राज्जी आवागमन पर भी रोक सोशल मीडिया के बाद केंद्रिय फिल्म प्रमानन बोर्ड की बारी संसदी इस्थाई समिती आई टी करेगी कामकाज की समीठ्ष नमस्कार स्वागत है आप सभी का इस बुलिटिन में मैं हूँ आपके साथ शिवम्यादफ कॉंग्रिस छोडने के बाद पहली बार रतलाम आये राजसवा सांसद भाजपा नेता जियत्रादित सिंधिया ने अपने अल्प प्रवास में जिले की तीनों भाजपा विधायकों से मुलाकात की इस दोरान जियोतरादित सिंधिया ने कोरोना को लेकर कॉंग्रिस की कमलनाथ सरकार पर तीखा हमला बोला गतलाम में वे अपने पिता की प्रित्मा पर पुश्प अर्पित करना भी नहीं भूले कोरोना के समय कमलनाथ या कॉंग्रिस की सरकार होती तो सोचो मद्धप्रदेश का क्या होता यही उन्होंने बात कही तो अगर वो मेरे बारे में सोच रहे हैं तो मेरी खुश किस्मिती है और क्या कहूंग बोपाल में ग्रेय एवम जेल मंत्री डॉक्टर नरित्म मिश्रा का कहना है और उनका को लेकर बयान सामने आया है इस बयान में उन्होंने कहा है कि प्रदेश में कोरोना नियंतरन में आ रहे तमाम तरह की चीज़ें सामने आ रहे हैं कोरोना की समीक्षा बैटक में तीसरी लहर को लेकर सीम ने निर्देश दी हैं वहीं नरुत्तम मिश्रा ने कमलनात पर निशाना साथते हुए कहा कि कोरोना काल में भरपूर आराम करने के बाद अब वो राजनीतिक परेटन पर निकले हैं आये जानते हैं डक्टर नरुत्त रूप से कहा है कि इसमें कोई कोता ही नहीं बरतना है धील नहीं बरतना है हम लगबक 70,000 के आसपास प्रदिन रोज टेस्ट कर रहे हैं और लगबक 25 से 35 तक हम लोगों की कॉंटेक्ट टैसिंग भी करते हैं इसलिए हमारी पुरी तैयारी और तागत ऐसी है कि करोना की तीसरी लेहर को रूप कर रहा है करोना काल में भरपूर आराम करने के बाद राजने तक परेटन पर निकले आधरनी कमलना की बायपा प्यारोप लगाने के पहले यह तो सोचो के वह 15 साल तक कांग्रेस का अध्यक्ष रहें उसके प्रिताजी दाजादी यह सब वो लोग हैं जो कांग्रेस के टिकेट पर टिवारी जी चुनाव लड़े हमां पर एक विदार जुले की मनावर पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है जहां पुलिस ने अवैद हथियार तसकरों पर शिकंजा कसते हुए आरोपियों को गिरफतार कर लिया है वहीं पुलिस ने पकड़े गए आरोपी के पास से आड़ देसी कट्टे दो देसी पिस्टल और द दो जिन्दाकार्तूस बरामत किये हैं इस मामले में पुलिस का कहना है कि पूछताच में आरोपियों ने अपना जुर्म कुबूल कर लिया है इस आरोपी को जो पकड़ा गया और जब पकड़ा गया तो इसके पास में बहुत इखासक तरीके द्यास अधियार पूले हैं जिसमें करिब आड जो है वो करता है देसी करता है मैं पूर्व केंद्री मंत्रियों और भाजपा के राजसवा सांसद ज्योत्रादत सिंधिया धार पहुंचे जहां उन्होंने कॉरोना से मृत भाजपा कारगरताओं के परिवार को श्रद्धांज लियार्पित की कॉरोना में जनता की मदद करने में कोई भूमिका नहीं है और वो अपने आप में ही उल्जी हुई है कॉरोना जैसे विपत्ती में जहां देश के साथ खड़ा रहना चाहिए कॉरोना को वो पार्टी वैक्सीन पर प्रशने चिन उठा रही है वो पार्टी लॉक्डाउन पर प्रशने चिन लॉक्डाउन किया तो क्यों लॉक्डाउन उठाया तो क्यों दूसरे वेव में जब हमने राज्यों को अधिकार दिया लॉक्डाउन के लिए राष्ट्य वैप एक जनसंग के संसापक श्यामा प्रिसाद मुखर जी की जयनती पकवाडा देवस के रूप में मनाई जा रही है आज उनकी जयनती युपलक्ष में बेटमा के सामदाइक स्वास्त केंद्र मंत्री नगर के गार्डन एवं कई अन्ने जगों पर पोधार उपड़ करने पहुंचे इस अबसर पर नगर परिशद CMO मीनाक्षी पाठीदार नगर परिशद अद्देश धरमवीर सिंग चोहान समेत कई भाजबा कारिकरता उपस्तित रहे साथ की हस्पिटल में रक्षा रोपन का मुझा हमारे दिले के महामंत्री को मंधिंजित से साथ कि इंदोर की किशन गंज स्थाना पुलिस लगातार अवैज शराप के खिलाफ अभियान चला रही इसी कड़ी में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी जहां पुलिस ने नक 24,000 रुपए बताई ज़ा रही है फिलाल पुलिस ने आरूपियों के खिलाफ आपकारी अदिनियम की धारा में केस दर्ज किया है और साथ ही आगे की कार्यवाई भी शुरू करती है लखन आंजना पटेल नामा के क्यूवक जो की गाउन नावदा में रहता है उसके मकान पर नकली शराब बनाने का एक पूरा कार्खाना संचालित होने की जानकरी पुलिस को मिलीती है यह सूचना मिलने पर SDOP महू श्री विनोच शर्मा के नित्रत्व में थाना प्रबारी किशनगंज श्री शशिकांत को लीड करते हुए एक टीम बनाई गई टीम ने जब उक्तिस्तान पर जाकर दभीश देना चाहा तो उस मकान के बाहर एक स्कॉर्पियो गाड़ी में एक पाया गया उस व्यक्ती को ठाना किशन पकड़ने पर जब पूश्टाच की गई तो उस व्यक्ति ने अपना नाम हमन्त लूनिया बताया है मन्त लूनिया से जब गाड़ी की सर्चिंग कर वाई गई तो उस गाड़ी से साट लिटर अवेदवाद भी वोपाल में चिकितसा सिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने बयान दिया है उन्होंने महिलाओं पर अत्याचार होने को लेकर कमलनाथ के बयान पर पलटवार करते हुए कि अच्छा होता जब कमलनाथ के हाथों में मद्धप्रदेश की कमान थी तब ऐसा विचार कर लेते और कह देते कि महिलाओं को यह कह देते कि महिलाओं पर अत्याचार रूक ने आपको याद होगा मुख्यमंत्री निवास से देड़ किलोमीटर दूर बच्चियों के साथ रेप हुआ था और उस पर कोई कारवाई नहीं हुई कमलनाथ जी ने इतना भी जहमत नहीं उठाई कि उन बच्चियों के घ इन दौर में टिक टॉक पर नकली पिस्टल लहरा कर एक वीडियो शूट किया और इसका वीडियो सोशल वीडिया पर वाइरल हो रहा है वहीं जब इस मामले की सूचना पुलिस को मिली तो पुलिस ने बाएक सवार चार आरोपियों को गिर्फतार कर लिया साथ ही आरोपिय इन दौर के डिया जी कारेले परसर में पुलिस विवाग द्वारा पांच से अधिक स्पीकर लगाए गए जिसमें सुबह शाम भक्ती संगीत की धुन का संचार होता है एडिशनल एसपी मुख्याले मनीशा पाठक सोनी के अनुसार वर्तमान में पुलिस कोरोना के खिलाफ जारी जंग में महत्वपूर भूमे का निभाने के साथ शेहर की सुरक्षा विवस्था को समाले हुए ऐसे में मंत्रो चार की धुनी अधिकारी से लेकर पुलिस कर्मी तक में एक नई उर्जा का संचार कर रही है मनीशा पाठक सोनी ने बताया कि धार्मिक मंत्रों का उच्छारन प्रतेग व्यक्ति को मानसिख शांती पदान करता है और सकारात्मक उर्चा का संचार होता है करता था चाहे वह आवेदक हो यहां का स्टाफ हो ऐसे में डी आई जी सर ने एक दिन यह सुझाओ दिया कि इस तरह का क्यों ना कुछ यहां साउंड सिस्टम लगाया जाए जिससे कुछ ऐसी म्यूजिक बजाया जाए जिससे की आनंद की अनुभूती हो या ध्यान की भी बरामात की हैं वहीं पुलिस की पूछताश में आरोपी वक ने बताया कि वह इससे पहले भी चोरी की कई बड़ी घटनाओं को अंजाम दे चुका है फिलाल पुलिस आगे की कारेवाई में जुटी हुई है मात्रा में लेक्रानिक आइटम्स जैसे वीडियो कैमरे ड्रोन और लैपटाप पामटाप और मोबाई बरामत किये गए हैं यह जो है दू कैमरे ले करके बेचने के फ्राग में था जिसकी शुच्णिया पुलिस वैलन पुलिस को मिली थी वैलन पुलिस ने इसको रैट करक के पकड़ा था और उससे पूस्ताज करने पर उसके भर से काफी मात्रा में जो है लैपटाप पामटाप मोबाई तीन ड्रोन कैमरे और भारी मात्रा में जो है यह कैमरे बना मात हुए है अनुमानिक लागत जो है अंठामन लागत वह सिंग्रॉली जिले के जिला मुख्या से मैस 10 किलोमीटर दूरी पर बैगा समधाई की बस्ति यहां पर कुल मिलाकर बैगा समधाई के 65 परिवार जिनकी आबादी लगभग 200 से उपर है यह मुडवानी इलाके में रहने बाले बैगा समधाई की लोग प्रशासन की उपेक्षा कर शिकार है लोगों की शिकायत है क समधाई के बच्चे बिजली ना होने की वजए से अच्छी सिक्षा भी नहीं पा रहे हैं हलाकि यह हैरान करने वाली बात यह सामने आ रही है कि नगर निगम ने ठेकेदार जो प्रेयसे वह गरीं में टो पानी बेहके आया था वजए से जो एक रेंटी बभानी की शती हुए हो önच जो हमारे जो थिब आ हमारे जो आज़िस्वें करायों और दो मारे फ़ोरी कर दो जो क्बूर उनल असरो होते और को नहिए और रही सब्सक्राइब की जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे समधता विनैय यादव सीधे फोन लाइन पर जुट चुट चुट है विनैय क्या ये पूरा मामला है एक समधाय विशेश की अंदेखी की जा रही है लेकिन जिस तरह की तस्वीर हैं हम आपको दिखा रहे हैं जहां पर बैगा समधाय के लोग काफी परेशान हैं उनका कहना है कि सडक बिजली और पानी का बहुत बड़ा संकट उनके उपर है लेकिन बावजुदिस के प्रशासन इस ओर कोई भी ध्यान नहीं दे रहा है रतलाम के स्टेशन रोड थाना शेत्र में एक मारफीट का मामला सामने आया जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है इस पूरे मामले में पुलिस अदिकारी ने बताया कि वीडियो स्टेशन रोड थाना शेत्र के जावरा फाटक का है जहां कुछ लोगों के रिवा जिले के गर्थाना पुलिस ने घेराबंदी करके 150 किलोग्राम गांजे की बड़ी खेप पकड़ी है जीप में लोड करके ये गांजे की खेप लाई जा रही थी जिसमें तीन तसकर भी सवार थे जिन में से दो को पुलिस ने हिरासत में ले लिया जबकि एक भागने में काम्याब हो गया जिसकी तलाश की जा रही है वहीं पुलिस लगातार परार आरूपियों की तलाश में जूटी हुई है साथी पुलिस इस पूरे मामलेक पर जांच कर रही है और आगे की कारवाई शुरू करती है रिवा के शामशा मेडिकल कॉलेज में हरताल पर बैठी नर्सों की मांग का समर्थन करने के लिए औल इंडिया महला कॉंग्रिस की कारेवाहक धरना इस्थल पर पहुंची प्रदेश अद्धिक्ष कविता पांडे ने उनके हर कदम और हर लड़ाई में पुर्जोर तरीके से साथ देने का भरूसा दिलाया साथी प्रदेश भाजपा सरकार की मानसिक्ता की सफाई के लिए नर्सों के साथ मिलकर जालू लगाते हुए संदेश दिया कि सरकार जल से जल्द इनकी सर्वोच्चित मांगों को माने ताकि ये दोबार अपने कर्तब विक्लिए लोट पाए और चर्मराई स्वास्त विवस् इनके ऊपर फूल बर्साए गए ताली थाली बजाई गई और तरीके के दोग ददूरे किये गए लेकिंग इनकी मागों को नहीं माना गया लगबाग पचास नर्सेस में प्राणों किया हुए ती देदी अपने लेकिन इनको ना तो अभी तक अमकंता है नहीं नहीं को रो क्या कुछ यह मामला है इन नर्सों की क्या मांगे है हम लोग आंदोनों करने के लिए जित तैयार रहेंगे बहुत बहुत शुक्रिया समीर अमारे साथ जुड़ने के लिए और जानकारी देनी करते हुए रीवा में शराब के नशे में दुत्तिक महिला ने बीच सड़क पर जमकर हंगामा किया इससे बीच बाजार में पर लगातार वाइरल हो रहा है जैसे इसलाँ मैं मन्सूर जिले की बानपुरा तहसील में मिनी गुवा नाम कि एक जगह के सलें बता देने बाप्रोंगा तो नो विशाल शिलाखंड इस्थित हैं इन शिलाखंडों में एबाबिल पक्षी के मिट्टी से बने सुन्दर घरोंदे होने के कारण इन्हें गाउं में चिडी वाला पत्थर भी कहते हैं इन्हीं दो विशाल शिलाखंडों की परदी में चंबल अपना विराट स्वरूप लिए यहां लगातार लहरों की मार से रेत ने जमा होकर किनारों को बीच का सुरूप दिया है यही कारण है कि आने वाले परिटक इसे मिनी गुगा की संघ्या देने लगे हैं बड़ा सवाल यह है कि यहां पर हजारों परिटक रोजाना पहुंच रहे पर प्रिशासन की कि किसी यह फाल पानी एक जैसा हो रहा है वाकि यह पुलिस आनो यहां पर हुना ची यह है यहां पर वायन भीदी चलती है पिर चलती है डारू चलती है यह बुलिटने फिलाल बस इतना ही नमस्कार झाल झाल